नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले कई लाख ऐसे दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था pension धारक हैं जिनकी pension पिछले तीन महीने से, छः महीने से, आठ महीने से या नौ महीने से रुकी हुई है। लाभार्थियों के बैंक खाते में इन महीनों की pension राशि नहीं पहुंच पा रही है। अब इसके पीछे क्या कारण है, आपको कारण भी बताए जाएंगे, कैसे आप अपनी pension रुकी हुई प्राप्त कर सकते हैं और यदि आपको यहाँ पर रुकी हुई pension मिल जाती है तो आपके बैंक खाते में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की भी pension को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अन्यथा आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की pension राशि भी नहीं दी जाएगी। इस pension से भी आप वंचित रह जाएंगे। ये सभी pension लाभार्थी ध्यान दें, तीन तीन हजार रुपये अपनी pension के प्राप्त करने के लिए और रुकी हुई pension प्राप्त करने के लिए अपने बैंक खाते में लेने के लिए pension से संबंधित आपको कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे। अब कौन-कौन से वह कार्य हैं, आपको कार्य बताए जाएंगे, किन डॉक्यूमेंट की आपको दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ने वाली है, उन दस्तावेजों के बारे में भी आपको बताया जाएगा। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से उत्तर प्रदेश राज्य में रहने वाले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा pension धारकों को एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से pension राशि दी जाती है। अब तीन महीने की हो जाती है तीन हज़ार रुपये, क्योंकि सरकार हर महीने यहाँ पर pension राशि लाभार्थियों को दी जाती है, लेकिन हर महीने बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं की जाती। pension राशि ट्रांसफ़र की जाती है तीन महीने के अंतराल पर। इसी वजह से हमने एक हज़ार रुपये को तीन से गुणा किया है, तो तीन महीने के हो जाते हैं तीन हज़ार रुपये। अब जो ये तीन हज़ार रुपये हैं, फिलहाल इस समय दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा लाभार्थियों के बैंक खाते में किए जा रहे हैं तीन तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र। ये जो जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की pension राशि है। अभी तक लाभार्थियों बैंक खाते में अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की pension राशि को ट्रांसफर नहीं किया गया है। वर्ष 2023 के अंतर्गत अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर यानी कि तीन महीने के ये तीन हज़ार रुपये हो जाते हैं और तीन महीने के ये तीन हज़ार रुपये हो जाते हैं। अब तक वर्ष 2023 के अंतर्गत छः महीने की pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई है। जिनके आवेदन फार्म में किसी भी प्रकार की कोई गलतियाँ नहीं है, उनका आवेदन रीवेरीफाइड हो गया है, उनको इन महीनों की pension राशि मिल गई है। यदि आपका आवेदन फार्म रीवेरीफाइड हो गया है तो आपके बैंक खाते में भी pension को ट्रांसफ़र कर दिया गया होगा। यदि आपका आवेदन फार्म pension का रीवेरीफाइड नहीं हुआ है तो आपके बैंक खाते में आ, महीनों की pension ट्रांसफ़र नहीं की गई होगी। अब आपको यहाँ पर हम गलतियाँ बताते हैं कि किस प्रकार की गलतियाँ हैं। सबसे पहले हम आपको प्रूफ दिखा देते हैं कि किस किस प्रकार से यहाँ पर गलतियाँ हो सकती है। तो चलिए हम यहाँ पर आपको प्रूफ दिखा देते हैं। देखिए, हमने अपने मोबाइल फ़ोन में एक यहाँ पर जो आवेदन फार्म है pension का वह ओपन किया हुआ है आपको समझाने के लिए। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं एकीकृत सामाजिक pension योजनाएँ उत्तर प्रदेश सरकार, समाज कल्याण विभाग वृद्धावस्था pension हेतु आवेदक द्वारा भरा गया आवेदन फार्म। इस समय जो आप ये फार्म देख रहे हैं यह एक वृद्धावस्था pension धारक का है। अब वृद्धावस्था महिला भी हो सकती है और पुरुष भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, समझना है जो हम आपको समझाना चाह रहे हैं। देखिए, ये लेवल वन है जिसमें आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं और उसके बाद यहाँ पर देखिए ऑनलाइन अप्लाई डेट, उसके बाद ये आप यहाँ ये आपका फॉर्म ट्रांसफ़र किया जाता है, एप्लीकेशन फॉरवर्ड की जाती है आपकी pension की बीडीओ और एसडीएम के पास। किस तारीख में, तारीख आपको नज़र आ जाएगी, ये ध्यान से आपको देखना है। लेवल टू की बात करें, बीडीओ रूरल के लिए है, एसडीएम अर्बन के लिए है, उनके द्वारा डीडब्ल्यूओ के पास ट्रांसफ़र किया जाता है। यहाँ से देखिए सभी चीज़ आप पढ़ सकते हैं, application approved and forward to DWO, किस तारीख में यहाँ पर आप तारीख दे सकते हैं। Level third, application approve reject DWO, यानी कि लेवल थर्ड में बताया जाता है जो आपका आवेदन फार्म है pension का वह डीडब्ल्यूओ द्वारा अप्रूव किया जाएगा या रिजेक्ट हो, हो जाएगा, वह तारीख यहाँ पर आपको बताई गई है। लेवल फोर में देखिए बताया गया है वर्ष 2020, यहाँ पर आप देख सकते हैं तारीख के साथ, लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लेवल फोर में अकाउंट रीवेरिफिकेशन डेट, किस तारीख में रीवेरीफाइड हुआ है, किसके द्वारा, डीडब्ल्यू द्वारा, तेरह सात दो हजार तेईस, यानी कि तेरह जुलाई 2023 में इन लाभार्थियों का pension का फार्म रीवेरीफाइड हुआ, यानी कि दोबारा से चेक किया गया है। तो सभी pension धारकों का किया जा रहा है। अब यहाँ पर आप ये देख रहे हैं P F M S account validation status, दिव्यांग, विधवा, वृद्ध अवस्था, कुष्ठ अवस्था, जितनी भी pension राशि होती है वह पी एफ एम एस के माध्यम से ही सीधे लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफर की जाती है। आपका यह एक्सेप्ट होना चाहिए जिस प्रकार से इन लाभार्थियों का एक्सेप्ट है। नीचे बढ़ते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पर यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर अभी तक अपडेट हुई है वर्ष 2022 की, यहाँ पर pensionupdate की गई है। यहाँ पर 2022-23 कर रहे हैं, लेकिन अब चल रहा है सत्र वर्ष 2023-24 का। तो यहाँ पर पुरानी अपडेट की है, ये आपको यानी कि यहाँ से आपकी pension अच्छे से समझ नहीं आएगी। तो यहाँ पर आप ये सभी चीज़ें आप देख सकते हैं। नीचे आपका व्यक्तित्व विवरण दिया गया था, व्यक्तिगत जो आपकी पर्सनल डिटेल्स होती है। तो यहाँ पर दिया गया है जैसे कि pension धारक का रजिस्ट्रेशन संख्या, pension धारक का जनपद की किस ज़िले के निवासी हैं, गांव के हैं या शहर के हैं, अर्बन है या रूरल है, आप पढ़ सकते हैं। तहसील कौन सी है, ये सभी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। अब ये हम आपको क्यों दिखा रहे हैं, देखिए जो आपका यानी कि जो आपका बैंक की पासबुक होती है, बैंक की पासबुक और आपका आधार कार्ड, उनको उन दोनों से आपको अपने नाम मिला लेना है। आपके नाम में किसी प्रकार की गलती नहीं होनी चाहिए। आपके आधार कार्ड में, बैंक की पासबुक में एक जैसा ही नाम होना चाहिए, एक जैसी ही जन्म तिथि होनी चाहिए, एक जैसा ही एड्रेस होना चाहिए। कहने का हमारा तात्पर्य यह है कि सभी चीज़ें एक जैसी होनी चाहिए, किसी भी मात्रा की किसी प्रकार की कोई गलतियां नहीं होनी चाहिए। यदि कोई गलतियां पाई जाती है, आपके आधार कार्ड में एड्रेस गलत है, आपके बैंक की पासबुक में एड्रेस या नाम में कोई गलती हो रही है, मात्राओं की गलती हो रही है, तो ऐसी स्थिति में आपकी pension को रोक लिया जाएगा। और यही वह सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से लाभार्थियों के बैंक खाते में pension समय से नहीं पहुंच पाती है। ध्यान से देखिएगा, ये सभी चीज़ें आपको अपने आवेदन फॉर्म में ऑनलाइन आप स्वयं चेक कर सकते हैं। कैसे किया जाता है तरीका हम आपको बताएंगे। अब यहाँ पर देखिए ये ग्रामीण क्षेत्र के pension धारक है, तो यहाँ पर उनका ब्लॉक है, ग्राम पंचायत कौन सा गांव है, ये सभी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आवेदक का नाम क्या है, महिला है या पुरुष है, ये सभी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। नीचे आपको आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी किस प्रकार से, लोकेलिटी की जानकारी पिन कोड के साथ, पूरा पता, एड्रेस, किस श्रेणी में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, जन्म तिथि, पहचान पत्र, वोटर आईडी कार्ड लगा हुआ है क्या लगा गया है, उसके लास्ट डिजिट, और यहाँ पर संपर्क सूत्र यानी कि मोबाइल नंबर, टेलीफोन नंबर, ये सभी चीज़ें, और डिजिटल सिग्नेचर किस तारीख में हुए हैं, रीवेरीफाइड, ये सभी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर देखिए बैंक विवरण दिया गया है, बैंक विवरण। इस बैंक विवरण में आपको जो आपकी पासबुक है उसका आपको अकाउंट नंबर मिलान मिला लेना है, अपने बैंक का नाम मिलान मिला लेना है और आईएफएससी कोड की जांच आपको करनी है। किसी भी प्रकार की कोई गलतियां नहीं पाई होनी चाहिए। यदि कोई गलती हो जाती है तो ऐसी स्थिति में आपकी pension को रोक लिया जाएगा। देखिए, अभी भी उत्तर प्रदेश में ऐसे pension धारक है कि जिनका ई के वाई सी का कार्य कंप्लीट नहीं है। ई के वाई सी आपको करा लेनी है नज़दीकी जन सुविधा केंद्र पर जाकर। यदि आपको स्वयं करनी आती है तो आप उत्तर प्रदेश का जो सरकारी pension का पोर्टल है उस पर जाकर आप कर सकते हैं, या फिर नज़दीकी जन सुविधा केंद्र पर जाकर आधार कार्ड ले जाकर और जो मोबाइल नंबर लग रहा है वह मोबाइल नंबर आपको ले जाना है और ओटीपी के माध्यम से या फिंगरप्रिंट के माध्यम से आप अपना ई के वाई सी का कार्य पूरा करा सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक कार्य और करना है, जिस भी pension धारक के बैंक में बैंक केवाईसी नहीं हो रहा है उन्हें अपना बैंक केवाईसी पूरा कराना है। और जिन pension धारकों का डीबीटी, देखिए डीबीटी इनेबल नहीं है, एक्टिव नहीं है, अपने बैंक में जाकर अधिकारियों से बोलकर अपने बैंक में आप डीबीटी एक्टिव कराइए, इनेबल कराइए, ताकि भविष्य में आपको आसानी से pension का पेमेंट होता रहे। यही वे बड़े कारण हैं जिनकी वजह से लाभार्थियों की pension रुक रही है। तो ऐसी स्थिति में जो हमने अभी तक आपको कार्य बताए हैं वे सभी कार्य आपको पूरे करा लेने हैं, क्योंकि सरकार देखिए आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है तो आपको आसानी से pension मिल रही है, वे आपको प्राप्त हो सके। अब जिन लाभार्थियों की pension रुक रही है, यदि आप ये समय रहते हुए ये कार्य पूरे करा लेते हैं तो आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की pension के साथ साथ जो आपकी रुकी pension है वह भी आपके बैंक खाते में आसानी से ट्रांसफ़र हो जाएगी और भविष्य में आपको किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना होगा। अब मान लीजिए किसी के आवेदन फार्म में गलतियां हो रही है तो वह गलतियां कैसे सुधार सकते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश में तो कुल पिछहत्तर ज़िले हैं। अब हर एक ज़िले में एक ज़िला समाज कल्याण विकास भवन बनाया हुआ है, तो यहाँ पर आपको अपने ज़िला समाज कल्याण में जाना है या विकास भवन में जाना है। दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था सभी की जो परेशानी है, pension रुकी हुई है, वहाँ से ही आपका संपूर्ण निवारण होगा। तो यदि आपकी pension बैंक खाते में नहीं पहुँच रही है, छः महीने की या आठ महीने की, नौ महीने की रुकी हुई है, तो अपने ज़िला समाज कल्याण या विकास भवन में जाइए अपने ज़िले के, वहाँ पर आपको जाना है और उन्होंने बताया कि हमारी pension छः महीने से सात महीने से रुकी हुई है। तो वहाँ पर अपने कंप्यूटर में, डेस्कटॉप में, लैपटॉप में देखेंगे और बताएंगे कि किन कारणों की वजह से आपकी pension रुक रही है। इसके साथ आपको अपना आधार कार्ड, बैंक की पासबुक, ये सभी डॉक्यूमेंट आपको लेकर चले जाना है। तो वहाँ से ही देखेंगे और इन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होगी आपको जमा कर देने हैं और कुछ दिनों के बाद ही आपकी pension दोबारा से आपको मिलना शुरू हो जाएगी। और यदि आपकी pension रुक रही है पिछले महीने की तो वह भी आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगी। अब देखिए, हम आपको बताते हैं कि आप कैसे यहाँ पर अपनी pension की डिटेल चेक कर सकते हैं, अपना pension का स्टेटस ऑनलाइन फॉर्म देख सकते हैं, जैसे हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए, इस समय हमने अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लिया है। सभी एंड्रॉयड फ़ोन में प्ले स्टोर होता है, तो आपको इसी प्रकार से ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है। देखिए, हम सर्च कर लेते हैं, यहाँ लिख लेते हैं हम UP pension app, A double P pension app, हम इसको लिखकर सर्च कर देते हैं। अब यहाँ पर सर्च करने के बाद देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है विडो दिव्यांग oldage pension. ये एक उत्तर प्रदेश का pension का सरकारी ऐप है, तो आपको इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। हम सीधे इस पर क्लिक कर लेते हैं। देखिए, अब हमने क्लिक किया, क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये लोगो है इस प्रकार से, ये सभी चीज़ें यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर हमने पहले से ही अपने मोबाइल फ़ोन में इसको डाउनलोड किया हुआ है, इंस्टॉल किया हुआ है। अब यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक होने के बाद हमारे फ़ोन में ये सीधे ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं विडो दिव्यांग oldage pension. अब यहाँ पर देखिए ये ओपन हो गया है। अब इसकी वीडियो हमने पहले ही बनाई हुई है कि कौन सा ऐप है, और देखिए हम इसको थोड़ा सा यहाँ पर देखिए ओपन हो चुका है। आप अपने फ़ोन में कैसे यह ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और क्या-क्या खासियत है इस ऐप में, हमने पहले ही इसके ऊपर वीडियो बनाई हुई है। आप हमारी पिछली वीडियो जाकर देख सकते हैं, संपूर्ण जानकारी इस ऐप के बारे में बताई गई है। तो आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पेमेंट स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक हमने किया, देखिए सक्सेसफुली लिखा हुआ है, ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए लिखा है pension, pension में आवेदन एवं भुगतान की स्थिति जानने के लिए ऑनलाइन आवेदन की 12 अंकों की रजिस्ट्रेशन संख्या दर्ज करें। उत्तर प्रदेश में जितने भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा pension धारक हैं और वह पहले pension का लाभ प्राप्त कर रहे थे या अभी भी pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, तो उनको अपना 12 अंकों का रजिस्ट्रेशन नंबर है वह इस बॉक्स में दर्ज करना है। और यहाँ पर नीचे सर, सर्च का आइकन आपको नज़र आ रहा होगा, ये वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी pension की डिटेल ओपन हो जाएगी। हम यहाँ पर आपको क्लिक करके दिखाते हैं। यहाँ पर हमने अपनी pension का नंबर दर्ज कर दिया है। अब यहाँ पर हम इसको सर्च कर लेते हैं। देखिए हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं, इसको आपको सर्च करके दिखाएंगे।
यहाँ पर सर्च का आइकन ये दे रहा है, यहाँ पर हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए जैसे हमने क्लिक किया, अब यहाँ पर देखिए हमारे सामने कुछ ही देर में ही ये ओपन हो जाएगा। देखिए प्लीज़ वेट लिखा हुआ है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे सामने जो अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं सबसे पहले एकीकृत सामाजिक pension योजनाएं उत्तर प्रदेश सरकार, समाज कल्याण विभाग, वृद्धावस्था। तो यहाँ पर ये सभी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। इसको आप नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आपको ऊपर को करना है तो ये इस प्रकार से होगा। देखिए इस प्रकार से, इस प्रकार से यहाँ पर आप डिटेल्स पता कर सकते हैं ये सभी चीज़ें। तो इसी प्रकार से जो गलतियाँ हो रही है, किस महीने की pension रुक रही है, तो ये सभी चीज़ें आप यहाँ से ही जान सकते हैं और ऑनलाइन pension status इसी प्रकार से आप अपना देख सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में हम निवेदन नहीं करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।